नमस्कार, प्रोग्राम 8 पीएम में एक बार फिर आपका स्वागत है और मैं हूं दर्शपाल गुप्ता। तो आइए अब नजर डालते हैं आज के समाचारों पर।
सब सेक्टर रामगढ़ के गांव छन्नी फतवाल स्थित विश्व प्रसिद्ध बाबा चमलियाल के वार्षिक मेले में महज 2 दिन ही बचे हैं। 27 जून वीरवार को बाबा चमलियाल वार्षिक मेले का पारंपरिक रीति रिवाज के साथ आयोजन किया जाएगा। जैसे जैसे मेले की तिथि निकट आ रही है, श्रद्धालुओं के आने का सिलसिला भी तेज हो गया है। गत रविवार को बाबा दलीप सिंह मनहास के समाधि स्थल चमलियाल में सैकड़ों श्रद्धालुओं ने माथा टेका और परिवार की सुख समृद्धि के लिए प्रार्थना की। बाबा के दरबार में हाजिरी देने आए श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए समाधि प्रबंधन, मेला कमेटी व प्रशासनिक स्तर पर हर बेहतर प्रबंध किए हैं। उधर सरहद के उस पार पाकिस्तान के गांव सैदावली स्थित बाबा की समाधि पर बीते वीरवार से वार्षिक साप्ताहिक मेला शुरू हो गया है। सैदावली स्थित बाबा की समाधि पर सुबह शाम श्रद्धालुओं की भीड़ जुटती है। श्रद्धालु बाबा के दरबार में शीश झुकाकर मन्नतें पूरी होने की कामना करते हैं। ईडी ने सोमवार को जम्मू कश्मीर सेवा चयन बोर्ड की ओर से आयोजित बहुचर्चित सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा घोटाले के कथित मुख्य सूत्रधार को मनी लॉन्ड्रिंग के तहत गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार आरोपित का नाम यतिन यादव है और वह हरियाणा का रहने वाला है। परीक्षा का प्रश्न पत्र 15 से 30 लाख रुपए में बेचा गया था। यतिन की लगभग 1 करोड़ रुपए की संपत्ति को ईडी इसी वर्ष अप्रैल में ही जब्त कर चुकी है। ये गिरफ्तारी ऐसे समय में हुई है जब नीट यूजी और यूजीसी नेट के संचालन में अनियमितताओं के आरोपों ने देश को हिलाकर रख दिया है और इनकी जांच सीबीआई को सौंपी गई है। जेकेएसएसबी ने जम्मू कश्मीर पुलिस में सब इंस्पेक्टर की 1200 रिक्तियों के लिए 27 मार्च 2022 को परीक्षा का आयोजन किया था। परीक्षा के बाद ही प्रश्न पत्र के लीक होने के आरोप लगने लगे थे। जब परिणाम घोषित हुआ और चयन सूची जारी हुई तो एक ही कोचिंग सेंटर और एक ही परिवार से संबंधित अभ्यर्थियों के नाम सूची में शामिल पाए गए। माता वैष्णो देवी के भक्तों के लिए बहुत खुशी भरी खबर है। जम्मू हवाई अड्डे से सीधा माता वैष्णो देवी धाम के लिए हेलीकॉप्टर सेवा शुरू हो गई है। मंगलवार को पहली उड़ान भरी गई। जम्मू हवाई अड्डे से दो हेलीकॉप्टर माता वैष्णो देवी धाम में बने सांझी छत के पंछी हेलीपैड पर उतरे। इन दो हेलीकॉप्टर में नौ श्रद्धालु माता के दर्शन के लिए पहुंचे। इस दौरान भक्तों के चेहरे पर छाई खुशी देखते ही बन रही थी। श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड के सीईओ अंशुल गर्ग व अन्य अधिकारियों ने भक्तों का स्वागत किया। उन्हें माता की चुनरी भेंट स्वरूप प्रदान की। यह हेलीकॉप्टर सेवा उन तीर्थयात्रियों के अधिक लाभदायक होगी जो एक दिन में माता के दर्शन कर वापस लौटना चाहते हैं। इस हेलीकॉप्टर सेवा से भक्तों के समय की बचत होगी। श्रद्धालु श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से हेलीकॉप्टर सेवा की बुकिंग करें और इसके साथ मिल रही सुविधाओं का लाभ उठा सकते हैं। जम्मू कश्मीर में आतंकवाद फिर पंख फैलाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन सतर्क सुरक्षा बलों के चलते लगातार आतंकियों को मुंह की खानी पड़ रही है। औसतन हर 2 दिन में सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मुठभेड़ देखने को मिल रही है। इन मुठभेड़ों में मारे जाने वाले ज्यादातर आतंकी विदेशी मूल पाकिस्तान के हैं। ऐसे आतंकी उत्तरी कश्मीर के जिलों में मारे जा रहे हैं। अभी तक 2024 में सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच आठ मुठभेड़ हुई हैं। 15 आतंकवादियों को मार गिराया गया है। उत्तरी कश्मीर में सात विदेशी आतंकियों को मारा गया है। उड़ी सेक्टर में सोमवार सुबह सेना ने ऑपरेशन बजरंग को समाप्त करने की घोषणा कर दी। ये ऑपरेशन शनिवार को पांच आतंकियों की घुसपैठ करने की कोशिश को विफल बनाने के बाद शुरू किया गया था। इस ऑपरेशन को सेना की 13 सिखलाई और जम्मू कश्मीर पुलिस ने अंजाम दिया। सूत्रों के अनुसार दो घुसपैठियों को सेना ढेर करने में सफल रही है, जबकि शव एक का ही मिला है। दूसरा शव नियंत्रण रेखा से करीब पड़ा हुआ है। जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव की तैयारियां शुरू हो गई हैं। 25 जून से 24 जुलाई तक मतदाता सूचियों में विशेष सारांश संशोधन शुरू हुआ। मतदान 25 जुलाई से 9 अगस्त तक आपत्तियां और दावे दर्ज कर सकते हैं। 19 अगस्त तक इनका निपटारा होगा। 20 अगस्त तक अंतिम मतदाता सूची जारी हो सकती है। लोकसभा की तुलना में विधानसभा चुनाव में मतदान केंद्र बढ़ने की उम्मीद है। 1500 से अधिक मतदाताओं पर दो मतदान केंद्र बनाने का प्रावधान रहेगा। एक चुनाव अधिकारी ने बताया कि विशेष सारांश गतिविधियों के लिए बीएलओ और संबंधित स्टाफ की ड्यूटी लगाई जा रही है। विधानसभा चुनाव 2014 की तुलना में इस बार मतदाता सूचियों में मतदाता संख्या बढ़ेगी। 25 जून से बूथ स्तरीय अधिकारी घर-घर जाकर सत्यापन प्रक्रिया को पूरा करेंगे। इनमें मतदाता सूची में पते संबंधी गलतियां दूर करना, मतदाता सूचियों में फोटो गुणवत्ता को बेहतर बनाना, मतदान केंद्रों की सीमा तय करने सहित कंट्रोल टेबल का विस्तार, फॉर्मेट 1 से 8 तैयार करना शामिल रहेगा। 1 जुलाई 2024 को ड्राफ्ट सूची तैयार की जाएगी। सीईओ शनिवार और रविवार को दावों और आपत्तियों पर सुनवाई करेंगे। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर श्रीनगर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव करवाने और राज्य का दर्जा देने का आश्वासन दिया था। सर्वोच्च न्यायालय भी जम्मू कश्मीर में सितंबर 2024 तक विधानसभा चुनाव करवाने का आदेश दे चुका है।
बाबा अमरनाथ धाम की यात्रा के दौरान श्रद्धालुओं के स्वास्थ्य पर भी विशेष ध्यान रखा जाएगा। पहलगाम और बालटाल मार्गों पर 26 ऑक्सीजन बूथ स्थापित किए गए हैं। इनमें ऑक्सीजन सिलेंडर, पल्स ऑक्सीमीटर सहित अन्य उपकरण पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध होंगे। बेहतर चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराने के लिए श्री अमरनाथ जी श्राइन बोर्ड संबंधित जिला प्रशासन व स्वास्थ्य विभाग सक्रिय होकर कार्य कर रहे हैं। स्वास्थ्य निदेशक कश्मीर डॉक्टर मुश्ताक राथर ने चिकित्सा सुविधाओं की तैयारी पर नियमित रिपोर्ट तैयार करने के लिए कहा। अमरनाथ गुफा के समुद्र तल से 3880 मीटर की ऊंचाई पर होने से श्रद्धालुओं को अक्सर ऑक्सीजन की कमी से सांस लेने में दिक्कत के अलावा अन्य बीमारियां घेर लेती हैं। जम्मू कश्मीर के प्रवेश द्वार लखनपुर से लेकर भवन तक स्वास्थ्य सुविधाओं के प्रबंध किए गए हैं। निदेशक राथर ने चंदनबाड़ी आधार शिविर में अस्पताल से लेकर शेषनाग आधार शिविर तक चिकित्सा सुविधाओं के प्रबंध देखे। उन्होंने पहलगाम मार्ग पर बेस अस्पताल चंदनबाड़ी, पिस्सू टॉप, जोजीबल, नागाकोटी और बेस अस्पताल शेषनाग तक चिकित्सा सुविधाओं के प्रबंधों का जायजा लिया। लोकतंत्र सेनानियों के सम्मान में आज एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें जे एंड के बीजेपी अध्यक्ष रविंदर रैना खास तौर पर मौजूद थे। इसमें सेनानियों द्वारा किए गए कार्य, उनके कुशल कार्य पर प्रकाश डालते हुए कार्यक्रम के माध्यम से जानकारी साझा की गई।
सतपाल राठौर जी हैं, साथियों पर हुआ तो अत्याचार भी शर्मिंदा हुआ होगा कि किस मिट्टी के बने हुए ये लोग जो झुकते नहीं हैं और अपनी बात पे अड़े रहते हैं। तो उन सब लोगों को मैं स्मरण करता हूं, मैं उन संघर्ष की स्मृतियों को याद करता हूं, प्रणाम करता हूं। वो हमें जिंदा रहनी चाहिए, जैसे जख्म जिंदा रहता है ऐसे जिंदा रहनी चाहिए, क्योंकि अभी वैसी मनोवृत्ति, वैसे मनोभूमिका हमारी बनी रहनी चाहिए। आपने देखा इस चुनाव में क्या हुआ। आज हम ये संघर्ष की गाथाएं जो हम 48 साल से गा रहे हैं, हर वर्ष, हर वर्ष कार्यक्रम होता है, क्या क्या अत्याचार हुए, कैसे लोग।
जम्मू कश्मीर में गर्मी फिर अपना रंग दिखाने लगी है। 25 से 28 जून तक मौसम शुष्क रहने से पारे में उछाल की संभावना। गर्मी के समय उमस भी बढ़ने लगी है। जम्मू में मंगलवार की शुरुआत साफ मौसम के साथ हुई। इससे पहले सोमवार को दिन का पारा सामान्य से 4.2 डिग्री चढ़कर 41.8 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मैदानों के साथ पहाड़ों पर भी तपिश बढ़ गई है। प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में अधिकतम तापमान सामान्य से 3 से 5 डिग्री ऊपर है। मौसम विज्ञान केंद्र श्रीनगर के अनुसार 29 जून से मौसम में बदलाव आने के साथ कुछ हिस्सों में बारिश के आसार हैं। जम्मू में सोमवार सुबह से ही गर्मी ने रौद्र रूप दिखाया। दोपहर तक बाहर निकलना मुश्किल हो गया। जम्मू में न्यूनतम तापमान 29.7 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया।
स्वच्छता के दावे तो बहुत किए जाते हैं, लेकिन शायद ये दावे दावे ही बनकर रह जाते हैं। आज PP News Line के माध्यम से जो वीडियोस हम आपको दिखाने जा रहे हैं, ये रोटरी क्लब की पार्क की है, लेकिन कहीं से भी ये पार्क नजर नहीं आती। स्वच्छता के नाम पर ये एक धब्बा है। पार्क की मेंटेनेंस के लिए माली तो कहीं नजर ही नहीं आता। गेट भी पूरी तरह से टूटा हुआ है, कोई भी मवेशी अंदर आ सकता है। गंदगी ही गंदगी नजर आती है। ट्रांसफार्मर की भी बहुत खस्ता हालत है। बच्चे पार्क में खेलने आते हैं, इसकी वजह से कोई भी बड़ा हादसा हो सकता है। स्थानीय लोगों ने PP News Line के माध्यम से पार्क की खस्ता हालत को लेकर बात की।
है, ये प्रॉब्लम काफ़ी देर से चल रही है और अब तो वो माली भी हमें कभी कोई नज़र नहीं आता जो पार्क में आके कोई काम करता नज़र आए। पहले चार पांच माली आते थे, अब पता नहीं डिपार्टमेंट को क्या प्रॉब्लम है, ये तो हमें मालूम नहीं। हमने उनको बहुत बार रिक्वेस्ट की है, लेकिन कोई एंड रिजल्ट नहीं निकलता। अच्छा, इसी पार्क की है कि अपने एक ट्यूबवेल, बोरवेल लगा हुआ है, लेकिन उसकी भी मोटर नहीं चलती है, इसलिए पानी भी नहीं मिलता। अब ये छोटी छोटी बातें हैं, अब हम रोज़ इन चीज़ों को नहीं कहना चाहते, लेकिन ख़तरा बहुत बन जाता है। और अब इतनी गर्मी में हर चीज़ सूख रही है, इतनी मेहनत से हमने प्लांट्स लगाए हैं, सबको परस्यू करके काम किया, लेकिन आखिर में देखते हैं कि डिपार्टमेंट की तरफ से कोई कोऑपरेशन नहीं मिलता। हमारे उनसे रिक्वेस्ट है कि थोड़ी सी ध्यान दें, अगर हमारी तरफ से कोई कोऑपरेशन चाहिए तो हमारी रेजिडेंट्स वेलफेयर एसोसिएशन जो है, हम पूरी तरह से उनका साथ देंगे।
सर, अक्सर देखा है कि पार्कें तो बनाई गई हैं, लेकिन उनके रख रखाव के लिए बिल्कुल भी जो डिपार्टमेंट है वो ध्यान नहीं देता।
ज़्यादातर जगह में यही है। अब हम बाकियों का तो नहीं कहते, लेकिन हमारे यहाँ at one time this was the best park। सब लोग, अभी भी मैक्सिमम लोग यहाँ आते हैं सैर करने, लेकिन फिर भी पता नहीं डिपार्टमेंट को क्या मजबूरी है कि यहाँ पे कोई काम करने आता ही नहीं। हमारी उनसे रिक्वेस्ट है और बड़े अथॉरिटी से भी रिक्वेस्ट है कि इसकी तरफ थोड़ा ध्यान दिया जाए। जी हाँ, बिल्कुल वेस्ट हो रहा है। इनको चाहिए अपना जो जिनका डिपार्टमेंट है, जो इसके इंचार्ज है, अगर वो ख्याल नहीं रखेंगे तो कौन रखेगा? हम अपनी तरफ से यही कर सकते हैं कि कोई भी कोऑपरेशन होगा, हम रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन ज़रूर करेगी, बल्कि ध्यान रखने को भी तैयार है, लेकिन डिपार्टमेंट की तरफ से कोई कुछ तो हमें हाँ करें, कोई करें। ऐसे बार बार हम उनको मिलते रहते हैं, एंड रिजल्ट कोई नहीं निकलता।
रोटरी क्लब का पार्क है, हमें कम से कम 20 साल हो गए इधर आते हुए। गंदगी इतनी पड़ी हुई है, कोई आज तक माली कभी आता है, कभी आता ही नहीं है। तो इस पार्क में दो तीन बार हम इधर दफ्तर ऑफिस में भी गए हैं, रिपोर्ट भी की है, एप्लीकेशन भी लगाई है, फिर भी कोई सुनवाई नहीं है। तो इसके गेट टूटे हुए हैं, कुत्ते डॉगी जो है पाँच चार रोज डेली आ जाते हैं। इस पार्क में खतरा हो गया है कि पब्लिक आती ही नहीं है, जो आता है वो कुत्तों से डरता है। तो इसका कम से कम गेट जो लगने चाहिए।
शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने आके इस हालत, इस पार्क की हालत को देखा है। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये एक बहुत अच्छी लोकेलिटी और बहुत अच्छी पार्क है, जहाँ पर काफ़ी लोग यहाँ पर आके सैर करते हैं। और लेकिन इसकी हालत बहुत ख़राब है, ना तो जहाँ माली है कोई, ना जहाँ प्लांटेशन पौधे सब सूख रहे हैं, गर्मी पड़ रही है, देखभाल करने वाला कोई डिपार्टमेंट का कोई आदमी नहीं है। तो मेरी, मैं यही मीडिया के थ्रू, आपके थ्रू यही इल्तिजा है, यही मेरी मतलब कहना है कि इस पार्क को इम्प्रूव किया जाए, माली लगाए जाएं इस, ताकि इस
8 बजे फिर आपसे भेंट होगी, तब तक इजाजत दीजिए, नमस्कार।